Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिए आज के वीडियो में PC BUILD करेंगे। पच्चीस हज़ार से ज़्यादा का अमाउंट इस वीडियो में होने वाला है पीसी के पार्ट्स का, लेकिन हम बनाने की कोशिश करेंगे उसे बीस हज़ार से कम में। देखिए थोड़ी सी समझदारी से आप अपने पैसे बचा सकते हैं और अच्छा मटेरियल यूज करके आप अच्छा PC BUILD कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपना पैसा बचा सकते हैं और जो आप ऑनलाइन परचेस करते हैं तो लगभग आपको ढाई लगभग आपको पच्चीस हज़ार के आसपास खर्च करना पड़ सकता है और अगर आप थोड़े समझदारी दिखाएंगे तो वही चीज़ आपको बीस हज़ार के आसपास में मिल जाती है। तो देखिए प्रोसेसर भी आज हम दमदार यूज करने वाले हैं। देखिए प्रोसेसर है हमारा, आज यूज करेंगे इस बिल्ड में राइजन थ्री बत्तीस सौ जी। देखिए अगर हम चाहें तो बाईस सौ जी भी यूज कर सकते हैं, वो भी सेम ही है, इसकी तरह सेम ही स्पेसिफिकेशन है उसके, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा दमदार है और लेटेस्ट है और इस पर ज़्यादा भरोसा है। तो देखिए ये काफ़ी ज़्यादा दमदार प्रोसेसर है और देखिए ऑनलाइन आज का रेट चल रहा है लगभग नौ हज़ार सात सौ के आसपास है, नौ हज़ार आठ सौ के आसपास है। और इसे हम जो है इस पीसी में लगाएंगे, इस पीसी को बिल्ड करते हुए इस प्रोसेसर का इस्तेमाल करेंगे। देखिए इसके साथ साथ हम क्या क्या कंपोनेंट यूज़ करेंगे देख लेते हैं। देखिए और इसमें सबसे ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट रहता है मदरबोर्ड। देखिए मदरबोर्ड जो है आप अपने बजट के हिसाब से लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे गीगाबाइट का लगा सकते हैं G A A three twenty M S two H, ये मॉडल है, काफ़ी ज़्यादा राइजन के प्रोसेसर के साथ में यूज, यूज होता है और आप चाहें तो इसको लगा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो थोड़ा हैवी भी आप एसएस का E X A three twenty M gaming motherboard भी इसको लगा सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा लुक आपको अच्छा मिल जाएगा। चूँकि हमारा बजट थोड़ा टाइट है और हम बनाना चाह रहे हैं इसे बीस हज़ार से कम में, तो हम जो है इस मदरबोर्ड के साथ जाएंगे और ये मदरबोर्ड जो है काफ़ी हद तक और काफ़ी ज़्यादा बेस्ट मदरबोर्ड है। बात करेंगे S S D, S S D कौन से लगाएंगे, तो देखिए एस एस डी हम लगाएंगे क्रूशियल बी एक्स फाइव हंड्रेड दो सौ चालीस जी बी की लगाएंगे। ऑनलाइन तो काफ़ी महंगा है लेकिन ये हमें ऑफलाइन कम में पड़ेगा। और, और देखिए, देखिए रैम का इस्तेमाल करेंगे, काफ़ी ज़्यादा भरोसेमंद रैम है ये कि इस्तेमाल करेंगे इसका। रैम है आपका कॉर्सियर की वेंजर जो आपकी एट जी बी की है और डी डी आर फोर बत्तीस बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ की इसकी फ्रीक्वेंसी है, काफ़ी ज़्यादा यूज होने वाली है रैम है।
आप चाहें तो हाइपर एक्स फूरी एट जी बी बत्तीस सौ एम एच का ये भी आप लगा सकते हैं, एम ए मेगा हर्ट्स का ये भी आप रैम इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों रैम काफ़ी ज़्यादा बेस्ट हैं इस पीसी के लिए जो हम बिल्ड कर रहे हैं। देखिए सबसे ज़्यादा मेन रहता है पावर सप्लाई। जब भी देखिए पावर सप्लाई के साथ भी कोई भी समझौता नहीं करने वाले हम लोग, क्योंकि पार्ट्स आप चाहे कितने भी महंगे उसमें लगा लो, जब तक जो है उसमें पावर सप्लाई सही से नहीं मिलेगी तो हमारे पार्ट्स को ज़्यादा खतरा रहता है ख़राब होने का और हमें बार बार जो है परेशानी उठानी पड़ेगी। तो एक बार पैसा इन्वेस्ट करेंगे, पावर सप्लाई जो है थोड़ा अच्छा सा लगाएंगे, इंटेक्स का लगाएंगे साढ़े चार सौ वाट का एक पावर सप्लाई है। और ये आपको अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से जो है आप पैसे बचाएंगे। तो ये जो है हम पावर सप्लाई इस्तेमाल करने वाले हैं इसमें और काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आप चाहें तो कूलर मास्टर या और कोई सब ब्रांड ले सकते हैं, वो भी अच्छा है, लेकिन फ़िलहाल में जो है एनटेक का इसमें लगाने वाले हैं। और बात करेंगे कैबिनेट की, तो देखिए कैबिनेट इतना हैवी हम लोग नहीं लगाएंगे। आपका बजट अगर थोड़ा ज़्यादा है तो इसको आप लगा सकते हैं। इसका जो है रोल कम ही रहता है, ये आपका जो है डेकोरेशन के काम में ज़्यादा आती है फ़िलहाल जो है, और कैबिनेट का ज़्यादा कुछ PC BUILD में यूज होता नहीं है। तो आप चाहें तो अपने हिसाब से इसको ले भी सकते हैं। तो देखिए अब मैं आपको बताऊंगा किस तरह से जो है पैसा कम होगा। देखिए अगर बात करें प्रोसेसर की, तो देखिए प्रोसेसर यहाँ पे राइजन थ्री बत्तीस सौ जी है और ये ग्राफिक कार्ड्स के साथ आता है। वेगा एट ग्राफिक कार्ड है और चार कोर इसमें जो है, चार कोर चार थ्रेड्स का ये प्रोसेसर है और ग्राफिक कार्ड इसमें जो है साथ में होता है। राइजन के जितने भी प्रोसेसर आते हैं जिनमें जी लगा होता है वो सब जो है ग्राफिक कार्ड्स के साथ इंक्लूड होते हैं। तो देखिए आज का रेट यहाँ पे जो है काफ़ी हाई भी चल रहा है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, लेकिन अगर आप लोकल मार्केट में जाते हैं और सही से जो है बार्गेनिंग करते हैं तो ये जो है आपको साढ़े आठ हज़ार के आसपास मिल सकता है। जब ये लॉन्च हुआ था तो लगभग आठ हज़ार के आसपास इसकी प्राइस थी, बयासी सौ आठ हज़ार, और अब इसकी जो है इतनी डिमांड है, इतनी जो है ब्लैक मार्केटिंग है कि जो है ये काफ़ी ज़्यादा इसके रेट बढ़ चुके हैं। तो ये आपको अगर ऑफलाइन जाएंगे साढ़े आठ हज़ार के आसपास आप इसको परचेस कर सकते हैं। प्रोसेसर की बात करें तो आपको अड़तीस सौ, सैंतीस सौ इतने में आपको आराम से ये प्रोसेसर, ये आपको मदरबोर्ड आराम से मिल जाएगा। तो आप जो है एक बार लोकल मार्केट ज़रूर विजिट करें। साथ ही साथ अगर आप किसी सेल के दौरान इसको ख़रीदते हैं तो इस पे जो है काफ़ी ज़्यादा आप बचत कर सकते हैं।
यही सेम कंडीशंस इस पे भी लागू होती हैं। आप लोकल मार्केट एक बार विजिट कीजिए और कंपेयर कीजिएगा रेट, और ये जो है ऑनलाइन भी अपडेट होते रहते हैं, रोज़ाना रेट अप डाउन होते रहते हैं। जिस दिन इसका जो है रेट थोड़ा कम हो आप उस दिन बाय कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोकल मार्केट विजिट कर रहे हैं उसमें ज़रूर है ज़रूर आपको रेट का काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। अब आप जो है एक ही दुकान पे मत जाइएगा, बार बार जो है आपको एक दो दुकानें शॉप्स को विजिट करना पड़ेगा अपना नियर बाई, जहाँ पे लोकल मार्केट है कंप्यूटर की, वहाँ जो है आप एक बार ज़रूर विजिट करें। देखिए एसएसडी के बारे में भी मैं आपसे यही कहूँगा। अब देखते हैं कि एक्सेल सीट पर बना के देखिए, ये तो हो गया हमारा प्रोसेसर। ऑनलाइन लगभग आज का रेट सत्तानवे सौ है, साढ़े आठ हज़ार का आपको मिलेगा। मदरबोर्ड आपका लगभग उनचास सौ के आसपास पड़ रहा है ऑनलाइन, जो आपको अड़तीस सौ या चार हज़ार के आसपास आराम से आपको मिल जाएगा। बत्तीस सौ एम एच की, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ की अगर आप रैम देखना चाह रहे हैं आठ जी बी की, तो ये आपको ऑनलाइन लगभग चार हज़ार के आसपास मिलेगी, उनतालीस सौ या चार हज़ार के आसपास। लेकिन ये आपको मार्केट में बत्तीस सौ से आसपास ये आराम से आपको मिल जाएगी। एसएसडी की बात करें तो ये आप 240 इस बिल्ड में लगा रहे हैं, जो आपको ऑनलाइन ढाई हज़ार रुपये दिखा रहे हैं, लेकिन आपको 2000 से कम में ये मिल जाएगी। पावर सप्लाई की बात करें ढाई हज़ार दिखा रहे हैं, लेकिन ये अठारह सौ के आसपास आराम से आपको मिल जाएगी। ऐसी कैबिनेट की बात करते हैं, कैबिनेट आपको 2000 से ऊपर आपको ऑनलाइन मिलेगी, लेकिन अगर आप ऑफलाइन मार्केट में जाते हैं और आरजीबी वाली ना लेके नॉर्मल एक कैबिनेट लेते हैं तो उसमें हज़ार रुपये में विद पावर सप्लाई भी मिल जाएगी। लेकिन पावर सप्लाई हम चूँकि अच्छी वाली लगा रहे हैं तो उस पावर सप्लाई का हमें यूज नहीं है। आप चाहें तो उस पावर सप्लाई को उस दुकानदार को रिटर्न भी कर सकते हैं, जिससे आपके थोड़े पैसे भी और बचेंगे। तो अगर तीन सौ रुपये भी उसने कम कर लिए तो आपका ये बीस हज़ार में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से जो है आप थोड़ा पैसा बचा सकते हैं। और आप अपनी लोकेशन मुझे बताइए, देखिए मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ पे जो है आपको जाना है, कि किस तरह से जो है आप अपने पैसे बचा सकते हैं। तो इस PC BUILD में देखिए इतना ही। आप अपने बजट के अनुसार कमेंट कीजिए, मैं आपको सजेशन दूंगा कि किस तरह से जो है आप अपने बजट के अनुसार एक अच्छा सा PC BUILD कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।